हाँ मेरी यूटूब पेमली कैसे हैं आप सब लोगा बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा है और आप पीछे बैक्ग्राउंड देखके जान सकते हैं कि मैं आजमगर्ड डेस्टिंग में पहुच गया हूँ वीडियो ना आने का कारण सबसे में कारण ही कि बड़े भाई सापका साधी था और काफी दिरों से साधी की तयारी हो रही थी जैसे कि 15 अक्टूबर को मेरी टीजिंग कतम होई दी जाके मैं लास्ट टाइम का वीडियो भी डाला है आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर उठाके इसके बाद मैंने लगातार स्वापिंग किया दिल्ली में जाके और फैजाबाद में भी काफी स्वापिंग किया सरदार है या और जो चीजे है जो फैजाबाद की निवासी हो जानते होंगे और इसके बाद लगातार कारण बाटने का सिस्टम मेरे जिम्मेदारी में था तो जितने रिस्तिदारी में जितने बुवा थी या और अंटी जुथी उनके यहां मौसी जुद्नी थी जो है स्बके यहां लगातार काट बाटना मेरीजम्यदारी थी तो अधिकतर मैंने सब जगहां defensive करना था यहूज जिमेदारी मेरे ही सर पे थी मैंने सबको रिसीब भी किया इसके बार लगा था तिलक जैसे कि आप जानते होंगी कि 17 नॉम्बर को मेरे यहां जो है स्रीमत भागुत कता का प्राराम भुआ था स्वारी और इसके बाद जाके 23 तारीक को उसका हमन था और 23 तारीक को हमन जाके ह हुआ तेज तारीक को डेट था लेकिन कुछ अपतिजन कारोडों की वाज़े से उसको टाल के 24 तारीक को कर दिया गया 24 तारीक को मेरे बड़े भाई साब जी का जैसे कि आप जानते होंगी इंडिया रेलोय में वो बड़े बाबु की पत्पे हैड़कॉर्टर पे थे हैं और हेड़कॉर्टर का मैंने आपको जिक्र दिखाया था तो 24 तारीक उनकी तिलक थी तिलक उसी दिन हमन भी था उसी दिन तिलक भी थे तो पूरा मैनेजमेंट जो था हमीं लोगों को समालना था तिलक बहुत अच्छा हुआ जितना उमीन नहीं था उससे भी कई जाता इसके बाद 24 तारीको तिलक था 28 तारीको साधी था इसके बाद 4 दिन का मौका मिना हुआ था तो जो साधी का और चीज बचाप हुआ था उसको लगातार लाना या जो और चीज इकठा करना था उसको लगातार किया गया और तिलक में और हावन में इतना ठक गए थे कि 2-3 तो आराम किये इसके बाद 28 तारीक को फिर continue जो आप जानते होंगी कि हम लोगों के हाँ जो है जनियो संसकार होता है तो 27 तारीक को जनियो संसकार हुआ बड़ी भाई साब का उसमें पूरा दिन चला गया और उसी दिन जो है और चीज करवाना था जैसे कि फेसियर या जो ची तो आधी थी साधी का पूरा फ्रोगराम हो तो जानते हैं साधी कि दिन पूरा मैनेज करना आया कैसे कितनी गाड़िया अरही डीजे कब आएगा जो उ उत्तर प्रदेस के साधीं में होता जैसे कि आप जानते होंगे भांगड़ा वाले कब आएंगे, डीजे कब आएगा, कब से चलना है बरात, पोस्टर कहां कहां लगेगा, दुलेगी गाड़ी कहां पर सजेगी, सजाने वाला माली कब तक आएगा, तो सारे जिम्मेदारी यह सथी, उसको अरेजमेंट करना था, देखना था, तो यह सब अरेजमेंट 28 तारीक को सुबा से लेकर, दो बज़ गया करते करते, और इधर बड़े भाई साब जी, दो बज़े से तयार होना भी सुरू कर दिये थे, तो हमारे बड़े भाई साब जी जो पांच बज़े तक रेटी हो गए थे, हमसे का यह प्ला जानी यही था कि सर्यूपूल पर जैसे कि आप जानते होंगी कि बस्ती वाले रूट पर सर्यूपूल पढ़ता है, आयोध्या में सर्यू नदी है, तो वहाँ पर हम लोगों की सूटिंग हुई थोड़ा देर, सारी गाड़िया एक साथ चली और बड़े दूले साब का अल पूजा पाट हुआ जितना भी हिंदु धर्म में, सनातन धर्म में होता है, उसको किया गया, 28 तारीको बरात सुबा जो फंसन होता है, जो बैठेकी का होता है, या जो खिजड़ी खिलाने वाला होता है, यह सब होते होते बच गया बारा, बारा बजे हम लोग अपने घर प साथी में, एक दूले की गड़ी थी, तो सब मिला के जो सब गड़ियां चलिया आए थी, तीन या चार आटिका विची हुई तीस हुआ, वो साथ में आई, और 29 तारीक बारा बजे हम लोग अपने घर पे भोजगे, इसके बाद 30 तारीक का महीना था, 30 बीता, और एक तारी सब्सक्राइब करने तो सुट्रीटे चार वुआ था, और 3-4 गड़िया और थी, तो रुकल मिला कि 21-22 लोग गए गवना लाने, इसके बाद 4 तारीक को चौथा हुआ, जैसा कि जानते हैं कि हम लोगों के अवद्छेत में, 4 का सीन होता है, तो सीन हुआ तो इसी कारण में इतना विजी चल ला था, और 1.5 महिने के दवरान इतना जगहां घूमाई किया गया, इतना कारण बाटा गया, जो भी चीज हुआ, तो उसी में इंक्लूट हुए थे, और वीडियो ना आने का कारण यही था, दिन में आपको डिवाइड करके बताया कि यह यह दिन में मैं यहां यहां भी जी था, और पूरा जिम्मेदारियां जो हम ही लोगों के सर पे थी, तो अधिकतर सब चीज किया गया, सब चीज मातारानिक दूआ से अच्छे से बीत गया, और अजपुना जो पीछे वेग्राउंड देख रहे हैं, तो मैं आजमगड़े में आ गया हूँ आप लोग अगर अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब ने किया, तो चैनल को स्क्राइब कर लें, अब आगए वाने समय में continue वीडियो आती रहेगी, अब मेरेए इस चैनल पर अंकी दिलाभाधी पर, तो अब चैनल को स्क्राइब कर लें, ज जितना भी ब्याट का, महराज स जो हिल्दो उनिवस्टी से या बेट की और जो जानकारी होंगी सीटर्ट की जानकारी होंगी मैं सारी देता रहोंगा आपको जय हिंद।